Hello Guys, एक बार फिर से Becoming A God By Teaching Six Sisters के पार्ट 9 में आप सभी का welcome. आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज गाइस एक लाइक और subscribe जरूर कर दीजिएगा। और साथ ही दोस्तों आप मेंबरशिप लेना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। और R D X M L B B gamers आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे मेंबरशिप को लिया है। और मैं बहुत जल्द जिन्होंने भी मेंबरशिप ले रखी है उनके लिए एक स्पेशल सीरीज शुरू करने वाला हूँ। और इसी के साथ चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है यूवेन लिन पीक मास्टर की तरफ घूर के देखते हुए कहती है, क्या तुम पीक मास्टर शान नहीं हो जो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मेरे भाई की तलाश में यहाँ पर आए हो? बोलो, चुप मत रहो और मैं वादा करती हूँ कि मैं तुम्हारे मैटर में इन्वॉल्व नहीं होंगी। बीस्ट मास्टर यूवेन लिन की इस बात को सुन के जो पीक मास्टर होते हैं वहाँ पर वो घबराते हुए कहते हैं, गलतफहमी, बस बस ये गलतफहमी है, मैं तो बस यहाँ पर खास तौर पे देखने आया था कि ट्रिप के बाद ब्रदर ये लाओ अच्छे से खा पी रहे हैं कि नहीं। और तभी वहाँ पर सॉन्ग लिंगयू खूब गुस्से में आगे बढ़ते हुए कहती है, ये सारा मैटर ताई सेट के अंदर है और बाहरी लोग यहाँ आकर अपनी टांग को घुसेड़ नहीं सकते हैं। और फिर वहाँ पर अपने हीरो की सिस्टर के सामने आकर खूब सेक्सी अंदाज में खड़े होके कहती है, यूवेन पैलेस लॉर्ड यहाँ पर खुद आई हैं और मैंने नेचुरली उनका स्वागत नहीं किया, लेकिन अगर वो इस सेट के मामलों में अपनी लेग पीस डालती हैं, मतलब कि टांग घुसेड़ती हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि ताई सेट आपकी नजर में कुछ भी मायने नहीं रखता है। दूसरी पीक मास्टर की बात सुनने के बाद में जो अपने हीरो की थर्ड सिस्टर होती है वहाँ पर बहुत ज्यादा गुस्से में अपना ऑरा रिलीज करते हुए कहती है, मैं ये देखना चाहती हूँ कि आज मेरे भाई को छूने की हिम्मत कौन कर रहा है। और दूसरे साइड में जो पीक मास्टर होती हैं वो भी वहाँ पर गुस्साते हुए कहती हैं, ये ताई सेट का एरिया है और यहाँ पर बाहरी लोगों को इस तरह से जंगलापन दिखाने की कोई जगह नहीं है। और इस बात को कहते हुए वो भी वहाँ पर अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज करने लगती है। और यहाँ पर दोस्तों एक ऐसा मूवमेंट स्टार्ट हो जाता है जहाँ पर इन दोनों की एनर्जी आपस में टकराने लगी थी। ये लाओ जब वहाँ पे खूब मैटर को खराब होते हुए देखता है तो अपने सिस्टर को पीछे की तरफ करते हुए कहता है, सिस्टर आप चिंता मत करो और अब आप मेरी मदद नहीं करेंगी। अपने भाई को ऐसा करते हुए देखकर यूएन लिंग वहाँ पे गुस्साते हुए उसकी तरफ घूर के देख के कहती है, तुम घोचू घनचक्कर, तुम्हारी परवाह किसे है और मुझे पता है कि तुम गधों की तरह बेवकूफ वाली हरकतें करते हो। जैसे वहाँ पर वो दोनों भाई बहन आपस में बहस कर रहे होते हैं, दूसरे साइड में वो जो लेडी पीक मास्टर सॉन्ग होती है वहाँ पर अपने हीरो के ऊपर एक पावरफुल अटैक उसके ऊपर करते हुए कहती है, तो ठीक है अब तुम्हें सबक सिखाया जाना चाहिए। इस तरह से पीक मास्टर सॉन्ग को अटैक करते हुए देखकर जो मिस जिंग होती है वहाँ पे हैरान होते हुए चिल्ला के कहती हैं, मास्टर क्या आप उसे मार डालेंगी? लेकिन दूसरे साइड हमें ये लाओ को दिखाया जाता है जो कि वहाँ पर उस अटैक को आते हुए देखकर अपनी आंखें बंद कर लेता है और अब पता नहीं दोस्तों ये क्या करना चाहता है। और तभी वहाँ पर उसकी सिस्टर चिल्ला के कहती है, ये लाओ तुरंत वहाँ से हटो, उसके अटैक को डॉर्च करो।
लेकिन तब तक दिखाया जाता है कोई वहाँ पर अचानक से पीक मास्टर सॉन्ग की तरफ आगे बढ़ जाता है और उनके अटैक के जस्ट सामने जाके खड़ा हो जाता है। और जैसे वो अटैक अपने हीरो ये लाओ के ऊपर लगने वाला होता है, केवल वो अपनी सिर्फ एक लात के थ्रू दोस्तों उस अटैक को रिफ्लेक्ट कर देता है, मतलब पलट देता है। और इस चीज को होते हुए देखकर ये लाओ और पीक मास्टर सॉन्ग दोनों के दोनों वहां पे शॉक्ड हो जाते हैं कि इतना पावरफुल कौन है जो मेरे अटैक को यहाँ पर रोक दिया इसने। और इस चीज को देखने के बाद में जो पीक मास्टर सॉन्ग होती है वो दोबारा से ये लाओ के ऊपर अपनी स्पिरिचुअल पावर को गैदर करते हुए खूब जोर से अटैक करती हैं और जिसको रोकते हुए वो अपनी फिर से लात को उठाते हुए उनके अटैक को वहां पे ब्लॉक कर लेता है, रोक लेता है, जिस कारण से कि उन दोनों की स्पिरिचुअल पावर आपस में ही टकरा जाती है। उस दूसरे आदमी के इस तरह से अटैक को रोकते हुए देखकर जो बाहर डिसाइपल खड़े होते हैं जिनको अभी अपने हीरो ने मारा था, वो सारे के सारे शॉक्ड होते हुए कहते हैं, अरे उसने सच में पीक मास्टर सॉन्ग के पूरे स्ट्रेंथ से किए हुए अटैक को अपने सिर्फ एक पैर से रोक दिया। हाँ यार सच कह रहे हो, क्या वो कोई इनर गेट के पीक मास्टर है? वो वो वहाँ पर क्यों है? वो वही है जिसके पास ताई सेट का अगला पैट्रियार्क बनने का सबसे बड़ा मौका है। दूसरे साइड में हमें उस आदमी को दिखाया जाता है जिसने कि पीक मास्टर सॉन्ग के अटैक को रोका था। अब वहां पर उनके अटैक को रोकने के बाद बड़े कूल लुक देते हुए उनसे कहता है, इनर गेट के पीक मास्टर के तौर पे तुमने सचमुच यहाँ पर बहुत अच्छी पावर का इस्तेमाल करते हुए अटैक किया, लेकिन अगर मैं लेकिन अगर मैं तुम्हारे इस अटैक को उस लौंडे के ऊपर लगने देता तो फिर तुम्हारी वजह से हमारे इस ताई सेट का एक बहुत बढ़िया जीनियस खो जाता। और इस बात को कहने के बाद वो जो मास्टर होते हैं वहाँ पर अपने हीरो की तरफ देखकर उसको आंख मारते हुए हंस रहे थे, जिसको देखते हुए बाहर का एक डिसाइपल कहता है, हाँ वो तो सच में इनर गेट जियो गोंग के पीक मास्टर लाओ तियान क्यू है। और इसी के साथ हमारा सीन शिफ्ट होके अपने हीरो की पास्ट मेमोरी की तरफ चला जाता है, जहां पर पीक मास्टर सॉन्ग ने अपने हीरो को पेल पाल के गेट के बाहर निकाल दिया था। और तभी वहां पर वो मास्टर बताते हैं उस समय ये लाओ ने अपनी सारी ताकत को खो दिया था और ताई सेट के बहुत ढेर सारे लोग उसे इस सेट से बाहर निकालने पर जोर देने लगे। लेकिन तभी वहां पर जो इनर गेट के पीक मास्टर होते हैं अपने हीरो के पास आकर उसको वहां पे संभाल रहे होते हैं और तभी वहां पर अपना हीरो बताता है, केवल लियो तेनक्यू ही सिर्फ एक ऐसे लौते इंसान थे जो मुझको बचाने की कोशिश कर रहे थे और मेरे को बचाने के कारण यहाँ तक कि उन्होंने सेट के जो पैट्रियार्क थे उनके साथ में भी वहां पर बहस करी और उनकी वहां पर डिसरिस्पेक्ट कर दी, जिस कारण से कि उनकी पीक मास्टर की अवधि को छीन लिया गया और उन्हें इस तरह के गलत काम करने के बारे में सोचने के लिए उन्हें वान बाओ पवेलियन में हथकड़ियों में बांध के सजा दी गई। अपने सामने लाओ टियानको को देखने के बाद जो पीक मास्टर सॉन्ग होती हैं वहां पर गुस्साते हुए उसकी तरफ घूर के देख के कहती हैं, तुम पगले सनकी इंसान लाओ, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई वान बाओ पवेलियन से बिना परमिशन के छोड़ने की? मैं सेक्ट मास्टर को तुम्हारी इस चीज के लिए रिपोर्ट करूंगी और फिर तुमको पहले से भी ज्यादा बहुत भयानक सजा दिलवाऊंगी।
पीक मास्टर सैंग की इस बात को सुन के जो लाओ टियानकी होते हैं वहाँ पर उसकी मौत लेते हुए कहते हैं, तू झड़ेली खुजलीदार चमगादड़, अगर मैंने वान बाओ पवेलियन को छोड़ दिया तो क्या हुआ? मुझे इस चीज के लिए खुद सेक्ट मास्टर ने आदेश दिया था और पागल मैं नहीं हूँ, पागल तुम हो खुजलीदार चमगादड़। मास्टर लाओ की बात सुन के जो पीक मास्टर सॉन्ग होती है वहाँ पे हैरान होते हुए कहती है, क्या ये क्या बोल रहे हो तुम, ऐसा नहीं हो सकता। और फिर वहाँ पर मास्टर लाओ अपने हीरो के पास आकर उसको खूब मजे से पकड़ते हुए कहते हैं, आखिरकार ये लाओ अभी भी मेरा पुराना डिसाइपल है और अगर तुम उसे कुछ सिखाना चाहती हो तो उसके लिए सबसे पहले तुम्हें मुझे पीछे हटाना होगा। मास्टर लाओ की इस बात को सुन के जो पीक मास्टर सांग होती हैं वहाँ पे हैरान हो जाती हैं, उनके पसीने आ रहे थे और तभी वो घबराते हुए अपने मन में कहती हैं, सेक्ट मास्टर ने अचानक से लुओ टियानकू को ऐसे बाहर क्यों जाने दिया? वो जानबूझकर ये लाओ का सपोर्ट करना चाहते हैं और ये सनकी पगला इंसान सच में बहुत ज्यादा स्किल्ड है। अगर मैं इससे जबरदस्ती लड़ने की कोशिश करूंगी तो मैं जीत पाऊंगी, इसकी संभावनाएं बहुत कम है, जिस कारण कि ये मेरे सामने सबसे बड़ा परेशानी पैदा करने वाला इंसान है। फिर वहां से पिक मास्टर सैंग आगे की तरफ बढ़ते हुए कहती हैं, मैं सेक्ट मास्टर से मिलने के लिए जा रही हूँ। और इसको जाते हुए देखकर जो मास्टर लाओ होते हैं वहां पर उसकी मौज लेते हुए कहते हैं, अरे हाँ बुढ़िया संभल के, रास्ता बहुत उबड़ खाबड़ है, कहीं तुम्हारी हड्डियां इधर उधर ना हो जाएं। पीक मास्टर सैंग के जाने के बाद जो मास्टर लाओ होते हैं अपने हीरो के ऊपर गुस्साते हुए कहते हैं, तुम लड़के क्या तुम सच में यहाँ पर मरना चाहते हो? ये देखते हुए कि वो तुम्हारे ऊपर हमला करके तुम्हें जान से मारने वाली है, फिर भी तुमने वहाँ पे बचने की कोशिश क्यों नहीं की? अपने मास्टर की बात सुन के अपना हीरो वहाँ पे हंसते हुए कहता है <laughs> वो मास्टर बात ये है कि मुझे आपकी बदबू पहले ही आ गई थी, जिससे मुझे पता चल गया कि आप मेरे आस पास ही हैं, इसीलिए आप मुझे बचाने के लिए जरूर आएंगे। हाँ दोस्तों, इसका मास्टर नशेड़ी है, पेल के दारूबाज, तो वही दारू की महक आ गई थी अपने हीरो को। उन दोनों को बात करते हुए देखकर जो मिस जिन होती हैं वहाँ से जाते हुए कहती हैं, मुझे जल्दी से वापस जाना होगा, मास्टर ने मुझे तुम्हारे साथ देखा और फिर यहाँ से बहुत गुस्सा होते हुए निकल गई, तो अब मुझे जाकर उनको समझाना होगा। मिस जिन को जाते हुए देखकर अपना हीरो भी कहता है, हाँ हाँ ठीक है, अगर वो कुछ भी पूछती है तो तुम उससे ये कहना कि इन सब मामलों के बारे में तुम्हें कोई भी जानकारी नहीं थी। मिस जिन को जाते हुए देखकर जो उसके मास्टर होते हैं अपने हीरो को छेड़ते हुए कहते हैं, वैसे लौंडे दस साल हो गए हैं, क्या तुमने अभी तक अपने लिए कोई करारा रापचिक माल फंसाया कि नहीं? अपने मास्टर की बात सुन के अपना हीरो वहाँ पे हंसते हुए कहता है, हाँ मास्टर दस साल तो हो गए हैं, लेकिन आप अभी भी बिल्कुल वैसे के वैसे ही हैं। फिर हमारा सीन शिफ्ट होके अपने हीरो के हाउस पे आ जाता है, जहां पर उसके मास्टर सारे वेपन्स और आर्टिफैक्ट को देखते हुए कहते हैं, अब तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि शान युनजाओ गुस्से में आकर हाई वोल्टेज के कारण खुद ही मर जाएगा, और मुझे लगता है कि आपने इस ट्रेजर को उसके आने से पहले ही सारा का सारा खाली कर दिया था। मास्टर लाओ की बात सुन के अपना हीरो कहता है, मास्टर लेकिन मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि सॉन्ग ह्युंगयू इतना ज्यादा एक्साइटेड क्यों थी मुझे मारने के लिए, जबकि इस मामले में उसका तो लेना देना कुछ भी नहीं था।
अपने हीरो की बात सुन के उसके मास्टर उसे बताते हैं, अरे इसमें कौन सी सीक्रेट वाली बात है, ये सारी की सारी उन दोनों के साथ की मिली भगत है। वो हरामखोर कमीने बकलोल इंसान, चलो कोई बात नहीं, ये जितने भी आइटम्स हैं इन्हें तुम कुछ रुपयों में बेच सकते हो और ये तुम्हारे बहुत काम आएंगे। और जब वो ऐसा कह रहे थे तभी अचानक से जो अपने हीरो को बाद में वहाँ पे डिवाइन स्वॉर्ड मिली थी उसके ऊपर पड़ती है और उसको देख के वहाँ पे वो थोड़ा शॉक्ड हो जाते हैं। अब वहाँ पर उसको उठाते हुए कहते हैं, ये ये स्वॉर्ड। जब मास्टर लाओ उस स्वॉर्ड को देख के इतना हैरान हो रहे थे तभी वहाँ पर अपना हीरो उनसे कहता है, मास्टर ये स्वॉर्ड सच में बहुत पावरफुल है, लेकिन मैं ये नहीं जानता कि इस स्वॉर्ड को एक्टिवेट कैसे किया जाए। अपने भाई की बात सुनकर उसकी थर्ड सिस्टर बताती है, इस स्वॉर्ड के अंदर बहुत ढेर सारी खामियां थी और इसका असली रूप सामने लाने के लिए तुम्हें इसे रिफाइन करने की जरूरत है। थर्ड सिस्टर की बात सुन के जो मास्टर लाओ होते हैं वो भी वहाँ पर स्वॉर्ड को देख के हैरान होते हुए कहते हैं, हाँ इस बात को तो मैं भी महसूस कर सकता हूँ कि ये स्वॉर्ड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, अगर तुम इसको रिफाइन कर सको तो ये सच में आपको अगले चैलेंज का सामना करने में मदद करेगी। अपने मास्टर की इस बात को सुन के जो ये लाव होता है वहाँ पे हैरान होते हुए कहता है, मास्टर अगले चैलेंज का आपके कहने का मतलब क्या है? अपने हीरो को घबराते हुए देखकर मास्टर लाओ उसको बताते हैं, सेक्ट मास्टर ने मुझे बस इस बार बाहर जाने दिया है, क्या तुम इसका कारण जानते हो? अपने मास्टर की बात सुन के वहाँ पर ये लाओ हैरान होते हुए कहता है, नहीं मैं इस चीज के बारे में तो अंदाजा भी नहीं लगा सकता। फिर उसके मास्टर वहाँ पे हंसते हुए कहते हैं, क्या तुम्हें सच में ऐसा लगता है कि सेक्ट मास्टर पिछले दस सालों में तुम्हारे बारे में भूल चुके हैं? वो तो बस तुम्हारा पंख फैलाकर आसमान में उड़ने का इंतजार कर रहे हैं और आज का ताई सेक्ट इंटरनल और एक्सटर्नल प्रॉब्लम और सभी मेन सेक्ट एक दूसरे को देखते हैं। सॉन्ग हिंगयू और दूसरे लोग भी आउटर गेट के साथ में मिल चुके हैं। फ्यूचर में एक दिन ताई सेक्ट को बहुत बड़ी परेशानियों का सामना करने के लिए आपकी लीडरशिप की जरूरत पड़ेगी। और मास्टर लाओ के ये कहने के साथ में ही हमारा सीन शिफ्ट होके ताई सेक्ट के ताई पीक माउंटेन का मेन पीक दिखाया जाता है, जहां पर एक बहुत बड़ा पैलेस था और वहां पर कोई चिल्ला के कहता है, सेक्ट मास्टर आपने लुओ टानक्यू को उसकी सजा से बाहर क्यों निकलने दिया? और इसी चीज से आपको समझ में तो आ ही गया होगा ये कौन है, ये पीक मास्टर सॉन्ग होती हैं। और फिर वहां पर उस पैलेस में अंदर की तरफ जाते हुए चिल्ला के कहती हैं, उसने उस समय ताई सेट को लगभग पूरी तरह से तबाह कर दिया था और इस तरह से कानून को तोड़ने वाला इंसान और एक ऑर्डिनरी सजा पक्के तौर से एक बड़ी गलती का कारण बनेगी। मैं तो कह रही हूँ उसको पेल दो, जान से मार दो। पीक मास्टर सॉन्ग की बात सुन के और तभी वहाँ पर कोई इंसान गेट को खोल के बाहर निकलते हुए कहता है, पीक मास्टर सॉन्ग तुम वापस जाओ, सेक्ट मास्टर दरवाजा बंद करके कल्टीवेशन में है और दुनिया में होने वाले मामलों का अभी उनसे कोई भी लेना देना नहीं है। उस आदमी की बात सुन के जो पीक मास्टर सॉन्ग होती है वहाँ पर घूर के उसको देखते हुए कहती है, क्या आप सच कह रहे हैं कि सेक्ट मास्टर ने लुओ टियानक्यू को वहाँ से निकलने के लिए खुद कहा था?
वो आदमी पीक मास्टर सॉन्ग की बात सुन के उसके पास आकर उसको कहता है, peak master Song, sect master सब कुछ जानते हैं, इसीलिए बेहतर होगा कि तुम तैयारी करने के लिए वापस जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि कोई बहुत बड़ी परेशानी आए और आपके पछताने के लिए बहुत देर हो जाए। उस आदमी की बात सुन के पीक मास्टर सॉन्ग हैरान होते हुए कहती है, क्या क्या सेक्ट मास्टर ये सब कुछ जानते हैं? पीक मास्टर सॉन्ग की बात सुन के उसको वो आगे बताता है, वैसे मेरे हिसाब से तो अब आपके लिए सारा काम खत्म करने का समय आ गया है। और दोस्तों अब अगले एपिसोड में क्या होने वाला है? क्या पीक मास्टर सॉन्ग फिर से वापस जाकर अपने हीरो के ऊपर अटैक करेगी या फिर वो इस आदमी के हिसाब से कल्टीवेशन में चली जाएगी? ये सब हमें नेक्स्ट एपिसोड में पता चलेगा। आपको मेरा वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया है तो प्लीज गाइस मेरा सपोर्ट करें, एक लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और साथ ही दोस्तों कमेंट करके बताइए कि आपको पूरे वीडियो एक्सप्लेनेशन का कौन सा पार्ट सबसे बिंदास लगा, मतलब कि मजेदार। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.